बेटे लास्ट क्लास में हमने सैलरी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कंप्लीट किया था, अलाउंसेस। और जितने भी अलाउंसेस एग्जेम्प्ट होते हैं वो सब मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए थे, और बाकी जितने भी अलाउंसेस हमने डिस्कस नहीं किए थे इसका मतलब वो सभी टैक्सेबल होते हैं, पूरी तरह से टैक्सेबल होते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने अलाउंसेस का कंसेप्ट पढ़ लिया होगा, और मैंने लास्ट का एक आधा पेज छोड़ भी दिया था, एक छोटी सी इलस्ट्रेशन छोड़ दी थी ताकि आप रीड करें। अलाउंसेस बेटे इतना डिफिकल्ट पार्ट नहीं है सैलरी का, इसीलिए मैंने उस पर बहुत ज्यादा समय नहीं लगाया। सैलरी में अगर कोई वाइड पार्ट है, अगर कोई डिफिकल्ट पार्ट है, तो वो हम आज शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है Perquisites. आज की क्लास में सभी बातें करेंगे कि Perquisites क्या हैं, और ये अब अगली आप समझ लीजिए 4 से 5 क्लासेस तो कम से कम Perquisites में लग जाएँगी। ये हमारी सैलरी का एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव और एक लेंदी पार्ट है। तो सभी बच्चे मेरे साथ साथ रेडी हो जाएँगे और आज से सभी बच्चों ने बिल्कुल रिवीजन स्टार्ट कर देनी है। पुरानी जो भी हैबिट थी वो छोड़ देंगे। जो पहले से रिवीजन कर रहे हैं वो तो बहुत प्यारे प्यारे बच्चे हैं, अच्छे अच्छे बच्चे हैं, उन्हें कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है सर, तो आइए और मेरे साथ साथ हम लोग शुरू करते हैं। जब मैंने आपको सैलरी का चैप्टर बताया था, स्टार्ट किया था, तो मैंने आपको बताया था कि बेटे सैलरी के चैप्टर के अगर हम मेजर पार्ट्स डिवाइड करेंगे तो पहला पार्ट होता है अलाउंसेस, जिसे हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। हमने सर 2 ही क्लासेस में कवर्ड कर लिया, आपने बहुत जल्दी किया बेटे, उसमें उससे ज्यादा समय देना मतलब कि अपने आप सैलरी चैप्टर को कठिन बनाना है, क्योंकि जिसमें समय देना है वो पार्ट कहलाता है Perquisites. ठीक है, और तीसरा पार्ट होता है रिटायरमेंट बेनिफिट्स। तो अभी आपका ये मत समझ लेना कि अलाउंस कंप्लीट हो गया तो 1/3 चैप्टर सर कंप्लीट हो गया। अरे नहीं, अभी बहुत चैप्टर बाकी है आपका। सर अलाउंसेस क्या थे? अलाउंसेस तो बेटे जनरली मनी टर्म्स में दिए जाते थे। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय से कह रहा था कि आपका जो बर्डन है वो आपके ऊपर ज्यादा है, तो मैं आपको कुछ मॉनेटरी पेमेंट दे देता हूँ जिससे आपका बर्डन कम हो जाए।
अब एम्प्लॉयर एम्प्लॉय से कह रहा है कि मैं आपको मनी नहीं दे रहा, अब मैं आपको वो फैसिलिटी दे रहा हूं कि आपका बर्डन ही ना रहे। फॉर एग्जाम्पल, पहले मैं एम्प्लॉयर से कहता था कि मुझे रेंट देना पड़ता है तो मुझे कुछ रेंट की कंपनसेशन दो। परक्विजिट का मतलब होता है एम्प्लॉयर कहेगा कि आप चिंता मत कीजिए, मैं आपको मकान ही लेके दे देता हूं। यानी कि Perquisites बेसिकली क्या हैं, तो Perquisites फैसिलिटीज हैं, जिसे बच्चा जनरल इंग्लिश लैंग्वेज में पर्क्स, शॉर्ट फॉर्म में पर्क्स बुलाता है। तो ये क्या है, फैसिलिटीज हैं। कैश में भी हो सकती हैं और काइंड में भी हो सकती हैं, और मोस्टली ये काइंड में ही होती हैं। और आज की क्लास का हमारा मेन डिस्कशन का पार्ट परक्विजिट है, और आज हम परक्विजिट को डिफाइन करने में ही हमारी आज की क्लास निकल जाएगी। अब मैं ज्यादा बोलूंगा तो मैटर और लेंदी होगा। चलिए आइए हम हेडिंग डालते हैं फटाफट, Perquisites. सेक्शन 17 सब सेक्शन 2। चलिए जी हम चलते हैं बुक में कहां तक हम पहुंच चुके थे। मैंने लास्ट क्लास में 4.10 11 तक सब कंप्लीट कर दिया था। ये आपने रीड करना है, अलाउंसेस का बचा हुआ पार्ट आपने रीड करना था। और उसके बाद हम आ जाते हैं <clears throat> पेज नंबर 48 पे। ये छोटी सी इलस्ट्रेशन है, ये भी आपको खुद करनी है। और यहां हमारे पास स्टार्ट होता है Perquisites. Perquisites क्या होता है जनरल लैंग्वेज में आप आराम से पढ़ते रहना, मैं आपके साथ सिर्फ लॉ की टर्म्स में बात करूंगा, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, आप केवल लॉ की टर्म्स में मेरे साथ बात करेंगे कि सेक्शन 17 सब सेक्शन 2 इनकम टैक्स में Perquisites को डिफाइन कर देता है। जो चीज लॉ में डिफाइन कर दी जाती है उसके जनरल मीनिंग को आप छोड़ दीजिए। अब बच्चे बार-बार पूछते हैं सर परक्विजिट क्या होता है। अरे लॉ कह रहा है कि मैंने लिख दिया ना, यही परक्विजिट होता है जो मैंने लिख दिया। सर तो लॉ ने क्या लिखा है, लिखिए। अब मेरे साथ साथ लिखते जाना, ये बहुत मैं जो लिखता जाऊंगा ये सब आप नोट करते जाइएगा, और फिर हम आने वाली क्लासेस में इन सब चीजों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अभी इस बात के ऊपर दिमाग नहीं लगाना कि सर ये क्या होता है। ठीक है सर, सीधा सीधा लॉ सीधी सीधी बात कहता है। लॉ कहता है Perquisites. तो Perquisites means एनी बेनिफिट, बेनिफिट का मतलब आपको पता है कि आपको कोई फायदा दिया जा रहा है, और amenity provided to the employee by the employer. बहुत सिंपल है, ठीक है सर। कैसे दी गई, वेदर इन कैश और इन काइंड और in addition to salary. Salary कहें या वेजेस कहें। बच्चा कहता है सर अभी भी समझ में नहीं आया कि कौन सी बेनिफिट है, कौन सी अमेनिटी है, कौन से प्रॉफिट हैं। तो मैंने कहा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लॉ ने लिस्ट पकड़ा दी, लॉ ने कहा इन्हें हमने Perquisite कहा हुआ है, इसलिए दिमाग मत चलाओ। ठीक है सर। तो अकॉर्डिंग टू सेक्शन 17 सबसेक्शन 2 Perquisites इंक्लूड्स, इसका मतलब समझने की जरूरत नहीं है, लिस्ट बनाने की जरूरत है कि इन्हें हम बोलते हैं Perquisites। नंबर 1, अब बोलो, अब मुझसे पूछो सर Perquisite क्या होते हैं। मैंने कहा देखो जो लिख रहा हूं यही Perquisite होते हैं, डिक्शनरी मीनिंग को भूल जाओ। मैंने कहा अच्छा ठीक है। क्या? सबसे पहला, एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय से कहा, मान लीजिए <clears throat> एम्प्लॉयर बॉम्बे में है, ठीक है, आप प्यारे प्यारे बच्चे एम्प्लॉय हैं, नौकरी लग गई बॉम्बे में, एम्प्लॉयर ने कहा बॉम्बे आ जाओ। अब आप बहुत क्वालिफाइड हैं, आपने कहा हम तो नहीं आते बॉम्बे। एम्प्लॉयर ने कहा क्यों? आपने बोला कि हम बॉम्बे का हमें कुछ नहीं पता, कौन वहाँ आएगा, फिर अपने लिए मकान ढूंढेगा, हम नहीं रह सकते, हम दिल्ली में ही जॉब कर लेंगे। अब एम्प्लॉयर कह रहा है यार इतना अच्छा एम्प्लॉय मेरे से छूट जाए, तो वो कहता है कोई बात नहीं सर मैम, आप चिंता मत कीजिए, आप बॉम्बे आ जाइए, हमने आपके लिए फ्लैट पहले से बुक कर रखा है। फिर आप कहोगे अच्छा फ्लैट तुमने देख लिया, किराया कौन देगा, सुना है बॉम्बे तो बहुत कॉस्टली शहर है। वो कह रहे चिंता मत करो, किराया हमारी कंपनी देगी, आपने तो आके रहना है।
आपने कहा अच्छा बॉम्बे में रहने को मिलेगा, कौन से फ्लोर पे है हमारा मकान? उन्होंने बोला हमने आपका फ्लैट लिया एटीन्थ फ्लोर पर। आपने कहा अच्छा ठीक है हमारे हैं। तो आपके एम्प्लॉयर ने आपको मकान लेके दिया और उसका किराया भी वो कह रहा है मैं दूँगा, आप टेंशन मत लीजिए। तो ये फैसिलिटी हुई, इसी को बोलते हैं Perquisite और इसका नाम है rent free accommodation. Rent free accommodation यानी बिना किराए के अगर आपका एम्प्लॉयर आपको मकान दे देता है तो उसे बोलते हैं रेंट फ्री एकोमोडेशन। ठीक है सर, हाउस रेंट अलाउंस क्या था? वहाँ पर मकान आपने खुद लिया और उसके खर्चे के लिए आपने एम्प्लॉयर से पैसा मांग लिया, तो वो था हाउस रेंट अलाउंस। यहाँ पर क्या हुआ, आपने कोई पैसा नहीं मांगा, आपने सुविधा मांगी कि मकान ढूंढ के मेरे हिसाब से जैसा मकान चाहिए वैसा दो, बड़ा आदमी बंगलो चाहिए तो बंगलो लोके देंगे। ठीक है सर। दूसरा, ये तो हो गया ऐसा मकान जो बिना रेंट के आपको मिला। ठीक है, अब हर किसी को ऐसी सुविधा नहीं मिलती। कई बार एम्प्लॉयर कहता है कि ठीक है आपके लिए मकान हम अरेंज कर देंगे, किराया भी हम देंगे, लेकिन आपसे फाइव थाउजेंड रुपीज चार्ज भी करेंगे। मकान कितने का है आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मकान आपकी पसंद का होगा, आपको लैंडलॉर्ड को कोई किराया नहीं देना, किराया कंपनी भरेगी, लेकिन आपकी सैलरी में से हम फाइव थाउजेंड रुपीज डिडक्ट कर लेंगे। इसका मतलब मुझे कंपनी से मकान की फैसिलिटी मिली लेकिन मुफ्त में नहीं मिली, मुझे उसके लिए थोड़ा पैसा तो देना पड़ रहा है। तो थोड़ा देना पड़ रहा है उसे हम बोलते हैं कंसेशनल, कंसेशनल एकोमोडेशन। मुफ्त में नहीं है लेकिन हां सस्ते में है। तो दोनों ही एकोमोडेशन है, रेंट फ्री और कंसेशनल एकोमोडेशन। ठीक है, नंबर तीन, बेनिफिट्स एंड अमेनिटीज। कौन से बेनिफिट्स और अमेनिटीज? लेकिन पहले ये समझ लो कि ये बेनिफिट्स केवल टैक्सेबल होते हैं फॉर, कलर चेंज करना पड़ेगा, स्पेसिफाइड एम्प्लॉइज। सर क्या ये दोनों Perquisite नहीं थे? मैंने कहा थे। मकान का मिलना Perquisite है, लेकिन सर यहाँ पर तो आपने कुछ नहीं लिखा, स्पेसिफाइड नॉन स्पेसिफाइड। इसका मतलब ये मकान की सुविधा हर एम्प्लॉय को टैक्स होगी, चाहे वो छोटी से छोटी रैंक का हो, चाहे वो बड़ी से बड़ी रैंक का हो। कंपनी का डायरेक्टर है, कंपनी का इंजीनियर है, कंपनी का सेल्स मैनेजर है, कंपनी का चपड़ासी है, क्या है कोई मतलब नहीं, ये Perquisite सभी के लिए टैक्सेबल होते हैं। लेकिन अब मैं कुछ सुविधाओं के नाम लिखने जा रहा हूँ और हमारा इनकम टैक्स कहता है कि वो सुविधाएँ केवल कुछ चुने हुए एम्प्लॉइज को टैक्सेबल होंगी, सभी को टैक्सेबल नहीं होंगी। वो चुने हुए एम्प्लॉइज कौन है इसकी बात बाद में करेंगे, पहले वो बेनिफिट कौन से हैं जो केवल सिलेक्टेड एम्प्लॉइज के लिए टैक्सेबल होंगे। ठीक है, बताइए सर। मैंने कहा लिखो नंबर एक, कार फैसिलिटी। एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय से कहा कि हम आपको कार देंगे, तो इनकम टैक्स कह रहा है कि कार हम तभी टैक्स करेंगे अगर हमने आपको स्पेसिफाइड एम्प्लॉय पाया। तो स्पेसिफाइड की बात बाद में, ठीक है जी। एक तो हो गया कार फैसिलिटी, यानी कार की सुविधा Perquisite है लेकिन सभी के लिए टैक्सेबल नहीं है, कुछ लोगों के लिए टैक्सेबल है। सर घर तो दे दिया लेकिन काम कौन करेगा? डोमेस्टिक सर्वेंट, मतलब घर के अंदर मुझे कुक चाहिए, ठीक है दे देंगे। वॉचमैन चाहिए, दे देंगे। तो ऐसे डोमेस्टिक सर्वेंट आपको दे दिए जाएँगे। नंबर तीन, सर मेरे घर में गैस का इंतजाम कौन करेगा? पाइप गैस लगवा देगी कंपनी। मेरे घर में बिजली का बिल कौन भरेगा? कंपनी भर देगी। सर पानी की भी आजकल बहुत टेंशन रहती है, तो कंपनी ने कहा पानी की भी बिल हम भरेंगे। आपको कंपनी की तरफ से कार मिलेगी, कंपनी की तरफ से डोमेस्टिक सर्वेंट मिलेगा, गैस इलेक्ट्रिसिटी वाटर मिलेगा। सर मेरे बच्चे कहाँ पढ़ेंगे, दाखिला कौन कराएगा स्कूल में? चिंता मत करो, हमारी जिम्मेदारी है, हम स्कूल में एडमिशन कराएँगे, उसकी फीस हम भरेंगे। एजुकेशन फैसिलिटी और ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी।
कार फैसिलिटी अलग है, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अलग है। यानी कि ये जरूरी नहीं है कि ये सुविधाएँ आपको मिलें। अगर आपका एम्प्लॉयर ये सुविधाएँ आपको दे रहा है तो इनकम टैक्स वाले कह रहे हैं कि ये Perquisite है। मैंने कहा क्या ये मेरे लिए टैक्स होंगी? उन्होंने कहा इसके लिए आपको देखना पड़ेगा क्या आप स्पेसिफाइड एम्प्लॉइज की लिस्ट में आते हैं तो टैक्सेबल होंगी, नहीं तो टैक्सेबल नहीं होंगी। ठीक है सर। यहां पर मैं एक छोटा सा नोट लिखना चाहता हूं। Note, concept of specified employees is of no relevance now, therefore the following या the above benefits are now taxable for every employee. बेटे लॉ ने तो ओरिजिनली यही लिखा हुआ है कि ये स्पेसिफाइड एम्प्लॉइज के लिए टैक्सेबल होंगे, लेकिन मैंने नीचे आपको एक नोट लिखवाया है कि ये स्पेसिफाइड एम्प्लॉय जब हम आपको पढ़ाएँगे तब आप समझ जाएँगे कि ये किसी यूज का नहीं है, इसलिए इसको हटा के भी पढ़ लोगे तो भी कोई फर्क नहीं है। इसका मतलब ये बेनिफिट भी आज की डेट में हर एम्प्लॉय को टैक्स हो जाते हैं, यानी स्पेसिफाइड नॉन स्पेसिफाइड केवल किताबों में रह गया है, प्रैक्टिकल लाइफ में ये किसी काम का नहीं है। नंबर 4 लिखिए जी, employees obligation paid by the employer. Sir ये employees obligation paid by the employer का क्या मतलब है? देखिए, आपने जब कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया था तो कंपनी ने आपको कोई बेनिफिट नहीं दिया था, ना कार दी, ना डोमेस्टिक सर्वेंट दी, ना गैस दिया, ना एजुकेशन दिया, कुछ भी नहीं दिया।
अब क्या हुआ, नौकरी लगने के बाद आपने कंपनी को धमकाना शुरू कर दिया कि जी मैं छोड़ करके राइवल कंपनी के पास जा रहा हूं। आपके एम्प्लॉयर ने कहा देखो हमने आपको ट्रेंड किया, इतना सिखाया, अब आप दूसरी कंपनी में जा रहे हो। आप कह रहे हो वाह, वो जो दूसरी कंपनी है वो मुझे ये फैसिलिटीज दे रही है और आप मुझे ये फैसिलिटीज नहीं दे रहे हो, वो तैयार हैं तो मैं उनके पास चला जाता हूं। अब कंपनी ने बोला यार छोड़, एक काम कर, क्या तेरे पास कार है? उसने कहा हाँ है। तो एम्प्लॉयर ने बोला ठीक है, तेरी कार के खर्चे ना मेरे से ले लिया कर, रिकवर कर लिया कर। दो बातों का अंतर समझना, मैंने आपको कार दी तो कार का खर्चा कौन कर रहा है? मैं कर रहा हूं। यह होता है बेनिफिट। अब इसको दूसरे तरीके से समझो, सर मेरे पास कार है तो आपकी कार का खर्चा करना आपकी जिम्मेदारी है, मुझे पता है मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन मैं अपनी जिम्मेदारी के पैसे आपसे लूंगा। तो ये फोर्थ वाले क्लॉज के बात बन गई। यानी कुछ एम्प्लॉइज अपने खर्चे एम्प्लॉयर से लेने लग जाते हैं, भले उनका नाम यही हो सकता है। सर मेरे घर में बचपन से एक नौकर काम कर रहा है, आपने नहीं दिया, और मेरे घर वाले उसे दस हजार रुपए की सैलरी देते हैं पर मंथ, और वो दस हजार रुपए मैं आपसे ले लूंगा। तो ये कहलाता है एम्प्लॉय की ऑब्लिगेशन जो कि एम्प्लॉयर से ले ली गई। ठीक है सर, ये भी Perquisite होगा। ठीक है, ठीक है सर। एम्प्लॉइज लाइफ इंश्योरेंस, एम्प्लॉय की लाइफ इंश्योरेंस करवा के दी गई या उसकी एन्युटी का कॉन्ट्रैक्ट लेके दिया गया। नंबर सिक्स, एम्प्लॉय को स्टॉक ऑप्शन प्लान दिया गया, इसे बोलते हैं ईसॉप या इसे बोलते हैं स्वीट इक्विटी शेयर्स। डिटेल में इन सब की बातें बाद में कर लेंगे। कंपनी क्या करती है, अपने एम्प्लॉय को ऑफर करती है कि हम आपको अपनी ही कंपनी के शेयर सस्ते दामों पर देंगे। हमारा मार्केट में शेयर वन थाउजेंड का है, लेकिन हम आपको केवल सेवन हंड्रेड रुपीज में देंगे। तो एम्प्लॉय को अगर हम सस्ते दामों पर शेयर ऑफर कर रहे हैं तो जितना मार्केट वैल्यू से हम कम ले रहे हैं वो उसके लिए फायदा है, और उसी फायदे को लॉ कह रहा है कि वो Perquisite है।
Number seven, number seven है contribution to approved superannuation fund. Contribution to approved superannuation मतलब रिटायरमेंट के बाद का फंड। एम्प्लॉय रिटायर होगा, उसके बाद उसे पैसे मिलेंगे और उसके लिए कंपनी आज से ही किसी के पास पैसे जमा कर रही है, तो कंट्रीब्यूशन कर रही है सुपर एनुएशन फंड के लिए in excess of rupee one lakh. इसका मतलब एक लाख रुपए तक सरकार ने छूट दे दी कि एक लाख रुपए के कंट्रीब्यूशन तक तो हम इसे परक्विजिट नहीं मानेंगे, एक लाख रुपए से ज्यादा हो जाएगा तो परक्विजिट मानेंगे। ठीक है sir. Clause number eight, other fringe benefits. Fringe का मतलब होता है small, other fringe benefits oblique amenities. बच्चे ने लगभग पंद्रह बीस मिनट पहले जब पढ़ना शुरू किया तो उसके दिमाग में एक क्वेश्चन था कि सर परक्विजिट क्या होता है। मैंने उसे कहा कि देख बच्चे, जनरल मीनिंग पर मत जाना, लॉ के शब्दों में समझ लो। तो लॉ ने कहा अगर आपको मकान दिया गया परक्विजिट है, मुफ्त में दिया जाए चाहे सस्ते दामों पर दिया जाए, ठीक है। अगर आपको हम एम्प्लॉयर से कोई कार मिली है, एम्प्लॉयर से कोई डोमेस्टिक सर्वेंट मिला है, गैस इलेक्ट्रिसिटी मिली है, एजुकेशन मिली है, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी मिली है, परक्विजिट है। लॉ ने कहा यदि ये फैसिलिटी नहीं मिली है तो आप इनको फिर भी घर पे यूज तो करते हैं, अपनी कार है, अपना सर्वेंट है, अपने बच्चों का दाखिला खुद करवा रखा है। अगर ये पैसे आपने अपने एम्प्लॉयर से रिकवरी ले लिए तो भी ये परक्विजिट है। अगर एम्प्लॉय, एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय का लाइफ इंश्योरेंस करवा के दिया तो उसका वो प्रीमियम देता है, वो परक्विजिट है। एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को सस्ते दामों पर शेयर्स देने का प्रॉमिस किया है या दे दिए शेयर्स, तो वो परक्विजिट है। अगर वो उसकी रिटायरमेंट के लिए कुछ कंट्रीब्यूशन कर रहा है तो वो भी परक्विजिट है। सर क्या यही परक्विजिट है? मैंने कहा नहीं, सरकार कह रही है इसके बियॉन्ड भी बहुत सारे परक्विजिट हैं जो इसमें कवर नहीं हो पाए हैं, और उस सरकार कह रही है उन्हें भी मैं क्यों छोड़ूँगी, मैं उन्हें भी टैक्स करूँगी, तो उन्हें सरकार ने आखिरी कैटेगरी में डाल दिया।
यानी कि जो पीछे नहीं लिखे थे वो सारे के सारे बेनिफिट अब इसी कैटेगरी में मैं लिख दूँगा। इन्हें बोलते हैं अदर फ्रिंज बेनिफिट्स। और अदर फ्रिंज बेनिफिट्स में कितने बेनिफिट्स हैं? तो टोटल 9 बेनिफिट्स आपके पास हैं अदर फ्रिंज बेनिफिट्स में। अभी भी 9 बेनिफिट्स गवर्नमेंट कह रही है कि ऊपर नहीं लिखे गए, यानी सर ऊपर तो 8 बेनिफिट लिख दिए और नीचे 9 लिख दिए, यानी 17 बेनिफिट हो गए। मैंने कहा यही तो Perquisites के अंदर बात है कि ये इतना लेंदी क्यों है। सर ठीक है, पहले तो नाम बताओ। नंबर 1, इंटरेस्ट फ्री या कंसेशनल लोन। एम्प्लॉय ने एम्प्लॉयर से लोन ले लिया, सरकार कह रही तो इसमें भी तो उसका फायदा है। सर वो लोन मुफ्त लिया तो भी फायदा है और लोन अगर सस्ते ब्याज पर लिया तो भी फायदा है। दूसरा, ट्रेवलिंग, घूमने गया, टूरिंग, एकोमोडेशन फॉर हॉलीडेज, छुट्टियाँ मनाने गया और एम्प्लॉयर के गेस्ट हाउस में रह गया, इस तरह का बेनिफिट लिया हो सकता है। फ्री फूड, आजकल देखते हो एम्प्लॉयर कहता है कि भाई काम पर जल्दी आया करो, एम्प्लॉय कहता है जी मेरी वाइफ उठ के खाना नहीं बना के देती, मैं नहीं आ सकता। वो पहले बच्चों को स्कूल भेजती है, फिर उसके दूसरे काम होते हैं, फिर वो मुझे लंच बना के देती है, फिर मैं आता हूं। तो एम्प्लॉयर कहता है यार तू सुबह सुबह 9 बजे दफ्तर आ जाया कर, एक टिफिन सर्विस लगवा देते हैं, खाना आपके ऑफिस में आ जाएगा, आपसे कोई पैसे नहीं लेंगे। तो फ्री फूड मिला, सरकार के लिए ये भी तो बेनिफिट है। ओहो। एंड नॉन अल्कोहलिक ब्रीवरेजेस, सर ये क्या है? आप देखते हो ऑफिस में मशीन लगा दी जाती है, चाय ले लो, दूध ले लो, जूस ले लो, जो मर्जी ले लो, रेडीमेड मशीन है, आया पाउडर डाला, आप अपना काम कीजिए और कोई टेंशन नहीं। वरना बहुत सारे ऑफिसों में दिक्कत, चाय कब आएगी यार मैं थक गया। तो ऑफिसेज वाले अपने एम्प्लॉइज को चाय, कॉफी, जूस ये सब चीज देते हैं, कोल्ड ड्रिंक मशीन लगा दी। और सरकार कह रही है वाह ये भी तो एम्प्लॉय के फायदे की बात है, तो इसको भी Perquisites में शामिल कीजिए। अगला तो और बढ़िया है, गिफ्ट। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को गिफ्ट दे रहा है, बताओ कितना अच्छा एम्प्लॉयर है। या गिफ्ट का वाउचर दे देता है, या वो कोई टोकन दे देता है, कहता है जाओ बाजार से ले लेना। <clears throat> ठीक है सर। एम्प्लॉयर इतना अच्छा है कि वो क्रेडिट कार्ड ही दे देता है। एम्प्लॉयर ने क्लब की मेंबरशिप दिला दी। आपको पता है क्लब की मेंबरशिप बहुत बहुत कॉस्टली होती है। ठीक है सर। एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को अपना कोई एसेट, मूवेबल एसेट यूज करने के लिए दिया, use of movable asset. Sir sale of movable asset, movable asset जैसे कि लैपटॉप। एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय से बोला कि यार मुझे एक नया लैपटॉप लेना है। एम्प्लॉय ने कहा सर पुराना वाला OLX मत कर देना, मुझे दे देना। तो सरकार ने कहा वाह, इसमें भी कोई बेनिफिट छुपा हुआ है, ये भी एम्प्लॉय को टैक्स करेंगे, यानी एम्प्लॉय का कुछ बच ना जाए, सरकार ने पूरी कोशिश की है। उसके बाद जे, अच्छा ये छूट गया, A B C D E F G H I, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नाइन्थ आई। आई में गवर्नमेंट ने कहा आप कितने नाम लिखेंगे, गवर्नमेंट ने कहा एनी अदर बेनिफिट, यानी ऊपर वालों को छोड़ करके अगर कोई और बेनिफिट बच गया हो तो वो भी शामिल कर लो। यानी आठ और नौ टोटल सत्रह बेनिफिट हैं। <coughs> और इनमें एक परेशानी है। सर क्या परेशानी है? ये मोस्टली काइंड में है। देखो मकान किराए पे दे दिया, काइंड की बात है, कार दे दी, काइंड की बात है, एजुकेशन दे दिया, काइंड की बात है, आपको एसेट इस्तेमाल करने को दे दिया, काइंड की बात है। इन सब के अंदर गवर्नमेंट कह रही है कि ये सब परक्विजिट एम्प्लॉय की इनकम का पार्ट है, इसमें कहीं ना कहीं एम्प्लॉय को फायदा हुआ है और इस फायदे को हम टैक्स करना चाहते हैं। समस्या क्या है? समस्या ये है कि ये मोस्टली काइंड में है और जो चीज काइंड में है तो उसे टैक्स में लाने के लिए आपको उसकी मॉनेटरी वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेगी, तभी तो आप उसको टैक्स कर पाओगे। और इसकी समस्या यह है कि इनके मॉनेटरी की वैल्यू में कन्वर्जन के रूल्स हैं और सबके बहुत सारे रूल्स हैं, इसीलिए परक्विजिट सेक्शन हमारे पास थोड़ा सा लेंदी है। तो इसे हम बोलते हैं रूल ये है rule three one, income tax rules है ना, तो उसमें रूल नंबर थ्री वन इस पर लगता है। इसमें लगता है rule three two, rule three three, rule three four, rule three five और रूल थ्री सिक्स। सर ये रूल्स क्या हैं, आपको याद करने की जरूरत नहीं, बता रहा हूं, ये सब अलग-अलग रूल लिखे हुए हैं, इसलिए अलग-अलग आपको मैं बताऊंगा, अलग-अलग आपको याद करने पड़ेंगे। ये कहते हैं कि जो सुविधा या जो फायदा एम्प्लॉय को हुआ था उसकी मॉनेटरी वैल्यू कितनी होगी, ये वो बताता है। ठीक है सर। और फिर ये जो मैंने आपको बताए थे फ्रिंज बेनिफिट्स, ये सब आ जाते हैं रूल थ्री सेवन में। ठीक है, तो रूल थ्री सेवन में number one, number two, number three, number four, five, six, seven, eight और थ्री सेवन नाइन, इतने सारे रूल्स आपको लर्न करने पड़ेंगे। ठीक है सर, मैं वापस पढ़ता हूं। सर क्या पढ़ना चाहते हो? मैंने कहा ये सारे के सारे Perquisites किसको टैक्स होंगे? तो सर एम्प्लॉय को टैक्स होंगे। लेकिन तीसरे नंबर के जो बेनिफिट्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ किसको टैक्स होंगे? स्पेसिफाइड एम्प्लॉय को। At least theoretically specified employ को टैक्स होंगे। प्रैक्टिकली तो मैंने आपको नोट लिखवा दिया, यानी अगर मैं प्रैक्टिकली बात करूं तो मैं कहूँगा ये सत्रह बेनिफिट हर एम्प्लॉय के लिए टैक्सेबल है। और अगर थ्योरेटिकली बात करूं तो जो तीन नंबर का बेनिफिट है जिसमें पाँच बेनिफिट लिखे हुए हैं, ये सिर्फ स्पेसिफाइड एम्प्लॉय के लिए टैक्सेबल है। तो कम से कम थ्योरी के लिए तो एक बार पढ़ ले, हु इज स्पेसिफाइड एम्प्लॉयड, और फिर हमें वो पढ़ने के बाद समझ में आ जाएगा कि क्यों मैंने कहा था कि ये बात केवल थ्योरेटिकली है, प्रैक्टिकली नहीं है। ठीक है सर, आइए जी, सबसे पहले Perquisite पढ़ने से पहले हम ये दुविधा क्लियर कर लें कि हमारे Perquisite थ्योरेटिकली स्पेसिफाइड और नॉन स्पेसिफाइड की इंपॉर्टेंस रखते हैं, प्रैक्टिकली सभी के लिए टैक्सेबल है। ठीक है, तो सबसे पहले डालेंगे मीनिंग ऑफ स्पेसिफाइड एम्प्लॉय।
Meaning of specified employee. Sir ये किस लिए बता रहे हो? क्योंकि section 2 17 subsection 2 clause number 3 में जो बेनिफिट्स हैं वो केवल इन्हीं के लिए टैक्सेबल है, बाकियों के लिए टैक्सेबल नहीं है। ठीक है जी, यानी कि सरकार कह रही है कि सबको टैक्स नहीं लेंगे, कुछ ही लोगों को टैक्स लेंगे, थ्योरेटिकली कह रही है। Following employees are called as specified employees. अब मैंने शॉर्ट फॉर्म में एम्प्लॉइज को ऐसे ही लिख दिया। ठीक है जी। नंबर 1, car facility, domestic servant, education facility, ठीक है ना, वो सब जो मैंने नाम लिखे थे वो किन को टैक्सेबल है? नंबर 1, डायरेक्टर, ऐसे एम्प्लॉय को टैक्सेबल है who is director of the company. बच्चे खुश, कह रहे सर हम पढ़ लिख के जब हमारी नौकरी लगेगी तो अगर हम डायरेक्टर हुए तो वो टैक्स होंगे, और अगर हम डायरेक्टर नहीं हुए, हम कंपनी में इंजीनियर लग गए, एमबीए करके मैनेजर लग गए, तो हमें तो टैक्स नहीं होंगे। मैंने कहा बिल्कुल ठीक। आइए जी, और नंबर 2, एन एम्प्लॉय या फिर टैक्सेबल होंगे किसी ऐसे एम्प्लॉय के लिए which is having substantial interest, substantial interest in the company, यानी कंपनी के अंदर वो बहुत जबरदस्त प्रभाव रखता है। सर ये जबरदस्त प्रभाव कौन रखता है? नंबर 1, ऐसा एम्प्लॉय जो ओन करता है more than 20% of equity shares of the company.
जानते हो जिसके पास किसी कंपनी के 20% से ज्यादा के शेयर होंगे वो नौकरी ही क्यों करेगा, एम्प्लॉय ही क्यों बनेगा उस कंपनी का? बेटे 20% शेयर की वैल्यू रखने वाला आदमी तो पता नहीं कितना बड़ा धन्ना सेठ होगा, सुपर डुपर रिच आदमी होगा, वो एम्प्लॉय ही क्यों होगा? तो बच्चे कह रहे हैं सर हमारे पास तो कंपनी के 20% शेयर होंगे नहीं, तो यानी वो बेनिफिट हमारे लिए तो टैक्सेबल होंगे नहीं। मैंने कहा बिल्कुल ठीक। मैंने सरलता के लिए यहाँ पर इक्विटी शेयर्स वर्ड का यूज किया है, दरअसल लॉ में इसकी जगह यूज किया गया बेनिफिशियल ऑनर, तो आपको इतनी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ तक अगर मैं पढ़ता हूँ तो यहाँ तक मैं ये कह सकता हूँ कि सर ये सारी सुविधाएँ या तो डायरेक्टर के लिए टैक्सेबल है या किसी ऐसे रिच एम्प्लॉय के लिए टैक्सेबल है जो कंपनी में 20% की वोटिंग पावर रखता है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति बहुत आसानी से अपने लिए ये सारे बेनिफिट कंपनी से ले सकता है। अगर आप कंपनी के डायरेक्टर हो तो आपको किससे पूछना है, आप अपने लिए जो मर्जी कार अलॉट कर लो, डोमेस्टिक सर्वेंट अलॉट कर लो, गैस इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन अलॉट करवा लो, या अगर आप 20% के बेनिफिशियल ऑनर हैं तो फिर आप डायरेक्टर पर दबाव डाल के ले सकते हो। तो सरकार कह रही है कि ये दो व्यक्ति ऐसे लोग हैं जो कंपनी में प्रभाव रखते हैं, तो इनसे हम टैक्स लेंगे। अब मैंने कहा इनको छोड़ करके क्या बाकी लोग भी कंपनी में प्रभाव रखते हैं जो आप टैक्स लोगे? तो लॉ की इच्छा तो यही थी कि हम उनसे टैक्स नहीं लेंगे, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता चला गया तो देखो क्या हो गया। तीसरे क्लॉज में सबसे बड़ी बात छुपी हुई है। तीसरा क्लॉज कहता है, इसमें एक ही तो था सर, तीसरा क्लॉज, इन दोनों को छोड़कर एनी अदर एम्प्लॉय, अब एनी अदर में सब लोग आ गए, ठीक है sir, any other employ having income under the head salary more than rupee 50,000 per annum, excluding non-monetary payments, excluding non-monetary payments oblique perquisites And after deductions from one or more employer. अब समझना, हु इज स्पेसिफाइड एम्प्लॉय, तो थर्ड क्लॉज कहता है डायरेक्टर और उस रिच एम्प्लॉय को छोड़ करके बाकी सारे एम्प्लॉय जिनकी इनकम सैलरी के हेड में पचास हजार रुपए पर एनम से अधिक है। अब बताइए, अगर आपकी इनकम टैक्सेबल हो रही है तो इसका मतलब वो अगर एम्प्लॉय है तो कम से कम टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा की इनकम अर्न करता है, तभी तो वो टैक्स करवा रहा है। अब बताइए, जिसकी भी मैं इनकम टैक्स में कैलकुलेशन कर रहा हूं उसकी बेसिक इनकम दो लाख पचास हजार रुपए है, ठीक। अब मुझे ये बताइए कि इवन किसी कंपनी में, छोटी सी छोटी कंपनी में एक पियन चपड़ासी, उसकी भी सैलरी गवर्नमेंट कहती है आज की डेट में कम से कम नहीं तो आप पंद्रह हजार रुपए जरूर दीजिए। मैंने कहा ठीक है, पंद्रह नहीं दोगे दस दे दोगे। सर दस नहीं दोगे तो पांच हजार तो दे दोगे, तो पांच हजार भी अगर इसकी आपने तनख्वाह चपड़ासी की भी दे दी तो वो भी साल भर में साठ हजार रुपए आपसे ले लेगा, तो वो भी स्पेसिफाइड एम्प्लॉय बन गया। तो ये फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट जो कि आज से साठ सत्तर साल पहले सरकार ने लिखी थी, वो सेवेंटी इयर्स में बढ़ाई ही नहीं गई। अगर यहां लिखा होता पचास लाख रुपए तो, तो मैं कहता हां स्पेसिफाइड एम्प्लॉय का कोई बेनिफिट है। तो अब थ्योरेटिकली इस बातों को उलझा दिया गया है कि ये स्पेसिफाइड एम्प्लॉय के लिए टैक्सेबल है, इसलिए सरलता के लिए हम कह देते हैं कि आप Perquisites की कैलकुलेशन करते हुए बिल्कुल भी मत देखना कि कोई एम्प्लॉय स्पेसिफाइड एम्प्लॉय है या स्पेसिफाइड एम्प्लॉय नहीं है, क्योंकि आज के कंटेक्स्ट में इस डेफिनेशन के अनुसार हर एम्प्लॉय ही स्पेसिफाइड एम्प्लॉय है। ठीक है, इसलिए ये सिर्फ थ्योरेटिकल इंपॉर्टेंस की बात थी और कुछ इसमें था नहीं। ठीक है, और इसमें लिख लो कि सैलरी इनकम निकालते हुए do not include allowances which are exempt. उन अलाउंसेस को शामिल मत करना जो कि एग्जेम्प्ट होंगे। अब हमारी बुक ने कहा चलो थ्योरेटिकली बात है, तो बुक ने समझाया कि हु इज स्पेसिफाइड एम्प्लॉय, और तीसरे क्लॉज में जो 50,000 की लिमिट डाली गई है उसे भी निकालना सिखाया इलस्ट्रेशन नंबर 4.13 में। लेकिन मैं ये आपको क्वेश्चन करवाऊंगा ही नहीं, आप खुद करना चाहो तो कर लेना, क्योंकि मैंने आपको बता दिया this is not of practical utility. हम जब भी Perquisite का क्वेश्चन करेंगे कभी भी नहीं देखेंगे कि सर वो स्पेसिफाइड है या नहीं है, क्योंकि हर एम्प्लॉय स्पेसिफाइड एम्प्लॉय है। ठीक है सर। Now sir हमने अभी तक क्या पढ़ा? कुछ नहीं पढ़ा। 17 बेनिफिट के नाम पढ़े हैं जिन्हें लॉ ने कहा है Perquisite। अब मेरा अगला काम है कि यदि इन्हें टैक्स करना चाहते हो तो इनकी मॉनेटरी वैल्यू कंप्यूट करना आपको सिखाऊं, और यह काम अभी आज की क्लास में तो एटलीस्ट नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, कुछ और छोटा मोटा पार्ट सैलरी का पढ़ लेते हैं। चलिए, और फिर अगली क्लास में हम एक एक करके Perquisite की वैल्यू निकालना आपको सिखाएंगे। ठीक है सर, लिखेंगे जी। मेडिकल फैसिलिटी। अब बेटे अलाउंसेस अलग होते हैं और Perquisite अलग होते हैं, तो सबसे पहले तो आप ये नोट कर लें कि medical allowance is always fully taxable. Medical allowance की कोई छूट नहीं है, जितना भी मेडिकल अलाउंस मिलता है एम्प्लॉय को वो पूरा का पूरा टैक्स हो जाता है। But medical facility is exempt, लेकिन इसके कुछ रूल्स हैं। क्या रूल्स हैं? तो डिपेंड करता है कि मेडिकल की फैसिलिटी आपको एम्प्लॉयर के द्वारा जो मिली है वो कहां मिली है। तो मेडिकल फैसिलिटी इंडिया में मिली है या आउटसाइड इंडिया मिली है, फॉरेन कंट्री में। तो मेडिकल फैसिलिटी के बारे में दो बातें आपको समझनी है कि मेडिकल फैसिलिटी इंडिया में मिली है या मेडिकल फैसिलिटी आपको बाहर मिली है।
तो पहले लिखेंगे number one, medical facility in India. तो इसमें number one, if medical facility is provided to the employee or any member of his family, अगर मेडिकल फैसिलिटी एम्प्लॉय या उसके घर के किसी सदस्य को दी जाएगी, is fully exempt in the following cases. Number one, facility दी गई in a hospital maintained by the, देखो ध्यान से, आपके लिए मेडिकल फैसिलिटी इंडिया में एग्जेम्प्ट है अगर फैसिलिटी दी गई in a hospital maintained by the employer, ऐसे लिखो in the employer means hospital maintained by the employer या hospital maintained by the government oblique local authority और in a hospital approved by the government for its employees या फिर in a hospital which is approved by the Chief Commissioner of Income Tax, Chief Commissioner of Income Tax for specified diseases.
तो मेडिकल फैसिलिटी एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को दी कि यदि आप कभी बीमार हो जाएँ, आपके परिवार का कोई सदस्य बीमार हो जाए तो चिंता मत करना, खर्चा कंपनी करेगी। इसको बोलते हैं मेडिकल फैसिलिटी, बहुत दी जाती है। तो सरकार कह रही है कि आपको मेडिकल फैसिलिटी मिली तो आपके बिहाफ पर एम्प्लॉयर ने पैसा पे किया होगा, खर्च किया होगा, तो आपके लिए पूरा एग्जेम्प्ट है। लेकिन एग्जेम्प्ट ये तभी है अगर आपने इलाज एम्प्लॉयर के द्वारा मेंटेन किए हॉस्पिटल में किया हो। अब सर तो हर एक एम्प्लॉयर का थोड़ी ना हॉस्पिटल होता है। अब मान लीजिए मैं किसी हॉस्पिटल में काम करता हूं तो तो मेरे एम्प्लॉयर का हॉस्पिटल है, या मैं टाटा रिलायंस जैसी बहुत बड़ी कंपनी में काम कर रहा हूं, हो सकता है उनके अपने हॉस्पिटल हों, हर किसी कंपनी का तो हॉस्पिटल नहीं है। तो सरकार कह रही है ठीक है, अगर आपके एम्प्लॉयर का हॉस्पिटल है और आप उसमें ट्रीटमेंट कराते हो अपना या अपने फैमिली मेंबर का, फुली एग्जेम्प्ट। अगर आपके एम्प्लॉयर का हॉस्पिटल नहीं है तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में कराओ। अब गवर्नमेंट हॉस्पिटल में सरकार ने तो लिख दिया, लेकिन गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आपको पता है कोई अपना इलाज करवा नहीं सकता। गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज के लिए जो हॉस्पिटल अप्रूव्ड हैं, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय उन हॉस्पिटल में कराएगा तो भी एग्जेम्प्ट है। या कुछ ऐसी डिजीजेज होती हैं जिसके बारे में लॉ कह रही है कि हो सकता है कि वो आपके एम्प्लॉयर के हॉस्पिटल में उसका इलाज उपलब्ध ना हो, कैंसर है और बड़ी सारी भयंकर बीमारियां हैं, तो उनके लिए chief commissioner of income tax ने अप्रूव कर रखे हैं कि इन हॉस्पिटल्स में आप इलाज करवा सकते हैं। जैसे कैंसर के लिए टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल है बॉम्बे का, तो इन सब जगहों पे तो करवाओगे तो एग्जेम्प्ट है। और in any other case, in any other case it is exempt up to rupees 15,000. In any other case it is exempt up to rupees 15,000. ठीक है सर। और तीसरा, लॉ ने एक बात और लिखी है। एम्प्लॉयर कहता है कि आजकल क्या होता है, हम अपने एम्प्लॉय को जब मेडिकल फैसिलिटी देते हैं तो होता क्या है कि हॉस्पिटल वाले बहुत बिल बनाते हैं, हॉस्पिटल वाले बहुत तेज हैं, वो सबसे पहले पूछते हैं एम्प्लॉय से, अच्छा तुम्हारे पास कोई पॉलिसी है, मतलब तुम्हारे एम्प्लॉयर ने पैसा देना है तो जितना मर्जी पैसा वो लगाएंगे, कह रहे आप क्यों टेंशन लेते हो, एडमिट हो जाओ बस, पैसे तो हम कंपनी से ले ही लेंगे।
तो ऐसे में एम्प्लॉयर कहता है क्योंकि हॉस्पिटल वाले लोग बहुत तंग करते हैं, बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी चार्जेस लेते हैं, तो इसीलिए एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का क्या करता है, मेडिक्लेम करवा देता है या मेडिकल इंश्योरेंस करवा देता है। और वो कहता है कि ठीक है, फिर अगर आपको क्लेम लेना होगा तो आप इंश्योरेंस कंपनी से क्लेम लोगे, मुझसे नहीं लोगे। तो अगर एम्प्लॉयर आपका मेडिकल इंश्योरेंस करवा देता है तो वो भी एग्जेम्प्ट है, ठीक है। तो मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम पेड या फिर रीइंबर्स्ड। पेड और रीइंबर्स्ड में क्या अंतर होता है? पेड का मतलब है एम्प्लॉयर ने ही डायरेक्टली इंश्योरेंस कंपनी को पेमेंट कर दिया प्रीमियम। रीइंबर्स्ड का मतलब होता है एम्प्लॉय ने खुद इंश्योरेंस करवाई कि सर मेरे को इस कंपनी से इंश्योरेंस चाहिए, एम्प्लॉयर ने कहा आप करवा लो, जितने पैसे लगे मुझे बता देना, मैं आपको रीइंबर्स कर दूँगा, मतलब रिटर्न कर दूँगा। By the employer for the employee और any member of his family. ये तो हो गया आपका rule for medical treatment in India. अब आ गया sir medical treatment outside India. B case, medical treatment outside India. अब आपको पता है कि लोग जब पैसा कमाते हैं तो फिर उन्हें लगता है कि हमारे देश में तो जो सारी सुविधाएँ हैं वो सब स्टैंडर्ड हैं, तो बड़े-बड़े जो एम्प्लॉइज हैं अच्छा पैसा कमाते हैं तो वो अपने बच्चों को भी फॉरेन में पढ़ाते हैं। वो कहते हैं इंडिया में मत रहो, फॉरेन में रहो, फॉरेन में पढ़ो। बीमार हो जाए कोई तो कहते हैं इंडिया में इलाज नहीं है, फॉरेन में जाके इलाज कराओ। एम्प्लॉयर ने कह रखा है कोई बात नहीं, हमने आपको मेडिकल फैसिलिटी दे रखी है, आपने अगर इंडिया में ट्रीटमेंट नहीं कराना तो फॉरेन कंट्री में जाके करवा लो। तो इसके लिए क्या रूल्स हैं? इसके लिए सीधे से रूल हैं, Expenses on medical treatment, इलाज में जो भी खर्चा आएगा एम्प्लॉयर ने दे दिया, लेकिन सरकार कह रही है कि इलाज में जो खर्चा आएगा और जो एक्सपेंसेस आपके होंगे ऑन स्टे अब्रॉड, बाहर रहने का खर्चा आएगा of the patient and one attendant, सबका नहीं केवल एक अटेंडेंट जा सकता है, ये नहीं पूरा परिवार लेके चले जाओ, तो एक अटेंडेंट, मेडिकल खर्चा, रहने का खर्चा। मेडिकल खर्चा तो सिर्फ पेशेंट का होगा, और पेशेंट कौन होगा, एम्प्लॉय या उसका फैमिली मेंबर, ठीक है। लेकिन रहने का खर्चा तो पेशेंट के साथ साथ अटेंडेंट का भी होगा। ये एग्जेम्प्ट होगा कितना, to the extent permitted by RBI. तो बहुत सिंपल रूल है सर, आरबीआई बता देगी कि आपने जो 5 लाख रुपए खर्च किए हैं एक अटेंडेंट के इलाज पर, सरकार कह रही है केवल 2 लाख एग्जेम्प्ट हैं, तो 5 लाख में से 2 लाख एग्जेम्प्ट हो जाएँगे और बाकी 3 लाख जो बच जाएँगे वो टैक्स हो जाएँगे। यानी मेडिकल एक्सपेंसेस अब्रॉड में और स्टे का खर्चा अटेंडेंट का, ये सारा खर्चा इनकम टैक्स कह रहा है उतना ही एग्जेम्प्ट होगा जितना आरबीआई परमिट करेगी। तो आरबीआई आपको बता देगी कि हम फॉरेन करेंसी इन्वॉल्वमेंट है तो इतना ही आपको अलाउ करेंगे, उसके ऊपर अगर खर्चा हुआ होगा तो एम्प्लॉय को उस पर टैक्स देना पड़ेगा। अच्छा जी, दूसरा खर्चा सर, इलाज करने के लिए उस जगह जाना भी तो होगा, तो दूसरा होगा travel expenses. Patient and one attendant, ठीक है, is exempt if gross total income, GTI का मतलब होता है gross total income of such employee is, या ऐसे लिखो does not exceed rupees 2 lakh.
Before including such travel expenses. अब ये ट्रैवल का खर्चा एग्जेम्प्ट होगा अगर ग्रॉस टोटल इनकम एम्प्लॉय की does not exceed 2 lakh. Before including such travel का खर्चा, ये खर्चा छोड़ देना। अब मैं यहाँ पर कहता हूँ कि बताओ, जो व्यक्ति फॉरेन कंट्री में जाके इलाज करवा रहा है, क्या उसकी एनुअल इनकम 2 लाख रुपए भी नहीं होगी? आपको क्या लगता है? तो अगेन थ्योरेटिकल बात हो गई। कहने को तो सरकार कह रही है कि हमने देखो आपको ट्रैवल का खर्चा माफ किया हुआ है, लेकिन बताओ किसको माफ मिलेगा ये? क्या आप उम्मीद कर सकते हैं कोई ऐसा एम्प्लॉय जिसकी बेसिक लिमिट 2.5 लाख होती है वो इलाज करवाने फॉरेन कंट्री में जाता है? तो यानी कि ये भी एक बेकार का थ्योरेटिकल पॉइंट है। प्रैक्टिकली कहूँ तो ये कह सकता हूँ कि ट्रैवल का खर्चा तो हर एक एम्प्लॉय के लिए टैक्सेबल होगा, लेकिन कोई बात नहीं, जो लिखा है याद तो करना पड़ेगा, एटलीस्ट एक बार पढ़ना तो पड़ेगा। हालाँकि इन बातों पर क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन फिर भी कोई कठिन बात थोड़ी है, एक बार सुन लिया समझ में आ गया। सर अगर मेडिकल फैसिलिटी इंडिया में दी गई तो हॉस्पिटल एम्प्लॉयर का है, हॉस्पिटल गवर्नमेंट का है, hospital approved by chief commissioner है फॉर स्पेसिफाइड डिजीज तो पूरा माफ। बाकी सभी केसेस में 15,000 रुपए तक माफ है, उसके बियॉन्ड टैक्सेबल है। मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम पूरा का पूरा माफ है, चाहे एम्प्लॉय ने भरा हो चाहे एम्प्लॉयर ने रिम्बर्स किया हो। सर विदेश में इलाज हो रहा है तो मेडिकल ट्रीटमेंट और रहने का खर्चा उतना ही माफ होगा जितना आरबीआई परमिट करेगा। और ट्रैवल का खर्चा अगर gross total income of employee, gross total income मतलब पाँचों हेड की टोटल इनकम निकाल लो, अगर पाँचों हेड की इनकम 2 लाख रुपए से ज्यादा निकल के आती है तो वो उसके लिए टैक्सेबल हो जाएगी, और अगर 2 लाख के अंदर अंदर रह जाती है तो वो उसके लिए एग्जेम्प्ट हो जाएगी। Sir meaning of family, medical facility किसको मिलती है? एम्प्लॉय और एनी मेंबर ऑफ फैमिली। तो सर फैमिली में कौन आता है? फैमिली में आता है नंबर 1 स्पाउस और चिल्ड्रन, वेदर डिपेंडेंट और नॉट, और दूसरा आता है बाकी के मेंबर, इनके लिए तो मेनली एम्प्लॉय की जिम्मेदारी है। बाकी कौन बच गए सर? बाकी बच गए parents, brothers, sisters. If wholly और mainly dependent upon the employee. ठीक है सर, बताइए क्या मेडिकल अलाउंस एग्जेम्प्ट है कि टैक्सेबल है? सर टैक्सेबल है। मेडिकल अलाउंस पूरा टैक्सेबल है, मेडिकल फैसिलिटी आपके लिए माफ है। अब वैसे तो लॉ बहुत ही साफ है, लेकिन फिर भी एक इलस्ट्रेशन है जो कि आपको रीड करनी है। देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है कि compute taxable value of the perquisite in respect of medical facility availed by X from his employer. The employer reimburses following medical expenses. Treatment of X by his family physician. तो बेटे ये ऐड करके रख लो, क्योंकि फैमिली फिजिशियन से करा रहा है तो पंद्रह हजार रुपए तक तो वो बच जाएगा, उसके बाद टैक्सेबल हो जाएगा। Treatment of Mrs X in private nursing home, ये भी ऐड कर दो। Treatment of X mother dependent upon him by private doctor, ये भी जोड़ लो। Treatment of X brother not dependent upon him, तो ये डिपेंडेंट नहीं है इसलिए इसकी एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। Treatment of X grandfather dependent upon him, तो ग्रैंडफादर की भी डिडक्शन उसको मिलेगी। ठीक है, अब वहाँ पर ग्रैंड पेरेंट्स शब्द तो नहीं है सर, ग्रैंड पेरेंट्स वर्ड नहीं है, तो इसका मतलब ग्रैंड पेरेंट्स और ग्रैंड चिल्ड्रन के लिए डिडक्शन नहीं मिलेगी। ठीक है, यानी हम ये लिख देते हैं, बुक में भी मेंशन्ड तो नहीं है लेकिन हम लोग लिख लेते हैं कहीं पर कि grandparents and grandchildren are not allowed.
फैमिली के अंदर कवर नहीं होंगे। ठीक है बेटे, बी केस देखते हैं। Employer pays insurance premium of 3000 health insurance scheme of the X, exempt. Premium चाहे एम्प्लॉयर दे या एम्प्लॉय दे और एम्प्लॉयर रीइंबर्स कर दे, दोनों ही केस में एग्जेम्प्ट है। Employer maintains hospital for the employees where they and their family members are provided free treatment. Okay, employer का हॉस्पिटल है। Expenses of X and family members, treatment of X major son exempt, treatment of X exempt, treatment of X uncle, uncle family member नहीं है इसीलिए taxable. Treatment of Mrs X exempt, treatment of X widowed sister dependent upon him exempt, dependent, uh, treatment of X handicapped nephew, nephew cover नहीं है, taxable. Expenses on cancer treatment of married daughter of X at Tata Memorial Hospital, Mumbai approved by the Chief Commissioner of Income Tax. Expenses of cancer of married daughter of X at Tata Memorial Hospital exempt. ठीक है, और reimbursement of expenses for medical treatment of himself 20,000, तो इसमें से 15,000 ही एग्जेम्प्ट होगा, 5,000 टैक्सेबल। ये दिए हुए हैं following expenses on treatment of X outside India, major son outside India, तो मेडिकल एक्सपेंसेस 60,000 तक exempt. Expenses on stay abroad with attendant, तो जितनी लिमिट है उतना exempt. Travelling expenses of ex son and ex brother 120। अब देखिए इसमें से टैक्सेबल पोर्शन है 15,000 और इसमें टैक्सेबल पोर्शन है 20,000, तो ये दोनों हो गया 35,000। मुझसे पूछा गया क्या ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस टैक्सेबल होंगे अगर उसकी अदर इनकम है एक पचास, तो एक पचास में से ये 35 और जोड़ दो, बनेगा टोटल 185। और क्योंकि उसकी टोटल इनकम 2 लाख रुपए को एक्सीड नहीं कर रही है तो ए केस में एग्जेम्प्ट हो जाएगा, लेकिन बी केस में अगर मैं 35,000 ऐड करूंगा तो उसकी इनकम हो जाएगी 2,15,000, तो ये टैक्सेबल हो जाएगा।
ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस का रूल था कि ट्रैवलिंग एक्सपेंस को छोड़ करके अगर टोटल इनकम 2 लाख को एक्सीड नहीं हो रही तो एग्जेम्प्ट, यानी इसे तो छोड़ दूँगा लेकिन ये जो टैक्सेबल बन रहा है ये जरूर ऐड करूँगा। तो आप इस क्वेश्चन को रीड करेंगे और मेडिकल फैसिलिटी को ध्यान से रीड करके रिवाइज कर लेंगे और बाकी हम नेक्स्ट क्लास में Perquisites को एक एक करके डिस्कस करेंगे। Tata bye bye, see you.